milk Powder, ये छोटा सा चीज़ हमारे हर एक के किचन में मौजूद रहता है। तो आज मैं इसी से बना हुआ दो फेस पैक आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। Milk Powder हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। It acts as good cleanser, यानी कि हमारे स्किन को डर्ट, सारी इम्प्योरिटीज़ को रिमूव करने में हेल्प करता है। It gives a youthful glow to your skin. यह हमारे स्किन को एक ग्रेडियंट ग्लो देता है और एजिंग साइन को भी रिमूव करने में हेल्प करता है। It has lactic acid which lighten and smoothen the skin. इसमें जो मौजूद लैक्टिक एसिड रहता है यह हमारे स्किन को ब्राइट बनाने में हेल्प करता है, साथ ही साथ स्किन को स्मूथ टेक्सचर देने में हेल्प करता है। हेलो व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. I hope आप सभी कोई खैरियत से होंगे। तो आज मैं आप लोगों के साथ फिर से शेयर करूंगी DIY home remedies. दो तरह के फेस पैक में शेयर करूंगी जो कि आपके स्किन में कमाल का रिजल्ट देने वाला है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें और फिर देखिए इसका रिजल्ट। तो मैंने यहाँ पे एक साफ क्लीन बोल में वन एंड हाफ टी स्पून ऐसा Milk Powder लिया है। कभी भी आप कोई भी फेस पैक बनाएं तो कोई भी हमेशा ये बात का ध्यान रखें कि साफ़ और क्लीन बोल में ही आप इसे प्रिपेयर करें। तो मैंने यहाँ पे one and half teaspoon milk powder लिया है। अब हम लोग इसमें ऐड करेंगे हाफ टी स्पून से भी थोड़ा सा कम रोगन बादाम सीरीन ऑयल, यानी कि स्वीट आलमंड ऑयल। आप चाहे तो यहाँ पे इसके जगह कोकोनट ऑयल भी यूज कर सकते हैं। अब हम लोग इसमें यूज करेंगे half teaspoon aloe vera gel. Market से खरीदी हुई कोई भी अच्छी ब्रांड का aloe vera gel आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं। aloe vera gel हमारे स्किन में सूदिंग इफेक्ट लाता है, साथ ही साथ स्किन की बहुत सारी प्रॉब्लम को सॉल्व करने में ये हेल्प करता है। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट हम लोग यूज करेंगे यहाँ पे शहद। यहाँ पे मैंने हाफ टी स्पून से थोड़ा सा कम शहद डाल दिया इसमें। फिर इसमें थोड़ा सा यानी कि हाफ टी स्पून ऐसा rose water ऐड कर दिया। अब हम लोग इन सारे चीज़ों को थोड़ा सा पानी डाल के मिक्स कर लेंगे और इसका स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। इसको अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। अब आखिरी में हम लोग इसमें ऐड करेंगे besan. Besan को ऐड करके अब हम लोग इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे और ये हमारा पहला वाला मास्क बनके बिल्कुल तैयार हो।
तो ये हमारा पहला वाला मास्क बनके बिल्कुल तैयार है। ये स्पेशली ड्राई स्किन वालों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। इसे लगाने का तरीका भी बहुत इजी है। आप अपने फेस को पहले क्लीन कर ले किसी भी क्लींजर से, फिर पूरे फेस में नेक में इसे अप्लाई करें। अप्लाई करने के बाद आप इसे 15 से 20 मिनट लगे रहने दें। प्लेन वाटर से फिर अपने फेस को वॉश कर लें। कोशिश करें इसे हफ्ते में दो से तीन बार यूज करने के लिए, ताकि इसका बेस्ट रिजल्ट आपको मिल सके। दूसरा वाला फेस पैक बनाने के लिए मैंने यहाँ पे फिर से यहाँ पे करीबन एक से डेढ़ चम्मच Milk Powder ले लिया है। ये स्पेशली ऑयली स्किन वालों के लिए है। अब हम लोग इसमें ऐड करेंगे multani mitti. यहाँ पे मैंने करीबन हाफ टी स्पून ऐसा multani mitti लिया है। Multani mitti ऑयली स्किन वालों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है और बेनिफिशियल है। ये हमारे स्किन की ऑयल को कंट्रोल करता है। अब हम लोग इसमें ऐड करेंगे कुछ ड्रॉप्स लेमन की। अगर आपको lemon juice यानी कि नींबू का जूस सूट नहीं करता है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब हम लोग इन सारे चीज़ों को थोड़ा सा वाटर डाल के मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा पानी डाल के इसे अच्छे से मिक्स करके इसका स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। दूसरा वाला फेस पैक बनके तैयार है। ये स्पेशली ऑयली स्किन वालों के लिए है। इसे भी अप्लाई करने का तरीका बहुत इजी है। इसे शाम के टाइम में आप यूज करें। इवनिंग टाइम में अपने फेस को पहले क्लीन कर ले किसी भी क्लींजर से या फेस वॉश से, फिर इसे पूरे फेस में आप इसे अप्लाई करें। अप्लाई करने के बाद पंद्रह से बीस मिनट लगे रहने दें और प्लेन वाटर से फिर अपने फेस को क्लीन कर लें। अगर आपको स्किन जब बहुत ज़्यादा ड्राई लगे फिर आप थोड़ा सा मॉइस्चराइज़र इसके बाद अप्लाई कर सकते हैं। I hope मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो मिलते हैं नई एक वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।